हेलो गाइस, स्वागत है एक नया helping hand video में। तो आज हम बात करेंगे कैसे आप घर बैठे अपना Pan Card बना सकते हैं, जो कि आपको थ्री डेज़ के अंदर अपने ईमेल में मिल जाएगा और सेवन से टेन डेज़ के अंदर बाई पोस्ट आपको घर पर मिल जाएगा। तो गाइस, पहले के मुकाबले अभी Pan Card बनाना बहुत ही आसान हो गया है। पहले आपको फिजिकली डॉक्यूमेंट्स जमा कराना पड़ता था Pan Card बनाने के लिए, पर अभी सब कुछ ऑनलाइन में हो जाएगा। तो गाइस, आज की इस video में मैं आपको कम्प्लीटली Pan Card बनाने का प्रोसेस दिखाने वाला हूँ। उसके साथ आप Pan Card बनाने के लिए फ़ोटो और signature कैसे रेडी करेंगे वो भी बताने वाला हूँ। तो गाइस, आप तीन तरीके से Pan Card बना सकते हैं। एक आप nsdl के वेबसाइट से बना सकते हैं, या uti के वेबसाइट से बना सकते हैं, या इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के वेबसाइट से बना सकते हैं। सबसे आसान और fast nsdl pan card होता है। तो आज की इस video में मैं आपको nsdl portal से Pan Card बनाना सिखाऊंगा। तो गाइस, Pan Card बनाने से पहले सबसे पहले आप अपना signature और photo और एक डॉक्यूमेंट्स मतलब आधार कार्ड रेडी कर लेंगे Pan Card बनाते वक्त अपलोड करने के लिए। तो अगर आपको कैसे सही साइज का signature और photo बनाना है, जिसके लिए मैंने अलग से एक video बना दिया है, तो आपको video का लिंक ऊपर आई बटन पे या डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, जिसे आप देख के आसानी से अपने Pan Card के लिए photo और signature रेडी कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन की मदद से। तो गाइस, Pan Card बनाने के लिए सबसे पहले आप गूगल क्रोम ओपन करेंगे और अपने गूगल क्रोम को डेस्कटॉप एंड साइट पर कर लेंगे। फिर आप सर्च करेंगे nsdl pan card. Search करते ही आपके सामने online pan application nsdl लिखा हुआ आ जाएगा, जिसमें आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने nsdl का होम पेज ओपन होगा, जिसमें आप apply online और रजिस्टर यूज़र का ऑप्शन पाएंगे, जिसमें आपको apply online और रजिस्टर यूज़र का ऑप्शन मिलेगा। तो आप apply online पे क्लिक करेंगे। फिर आपके सामने एप्लीकेशन टाइप सिलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा। तो एप्लीकेशन टाइप पे आप न्यू पैन इंडियन सिटीजन पर क्लिक करेंगे। फिर आपको कैटेगरी सिलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आप इंडिविजुअल सिलेक्ट करेंगे। फिर आपको एप्लीकेंट इन्फॉर्मेशन देने का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आप टाइटल पे अगर आप लड़का है तो S H R I Shri select करेंगे, और अगर लड़की है तो Shrimati S M T select करेंगे, और अगर आप अविवाहित लड़की है तो कुमारी सिलेक्ट करेंगे। तो आप अपने हिसाब से जो भी है सिलेक्ट कर लेंगे। फिर आप अपना लास्ट नेम मतलब सर नेम डालेंगे, फिर आप अपना फर्स्ट नेम डालेंगे, और अगर आपका मिडिल नेम है तो मिडिल नेम डाल देंगे। उसके बाद आपको नीचे डेट ऑफ बर्थ लिखने का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आप अपना डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करेंगे और ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर डालकर नीचे वाले बॉक्स पर टिक करेंगे। तो गाइस, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर बिल्कुल सही से डालना, तो ईमेल पे आपको अपना टोकन नंबर मिलेगा। आप इस जगह पर जो ईमेल डालेंगे उसमें आपको थ्री डेज के अंदर आपका Pan Card मिल जाएगा। बॉक्स पे टिक करने के बाद आपको नीचे कैप्चा फिल करने का ऑप्शन मिलेगा, जो आप फिल करके नीचे दिए हुए सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे। सबमिट करते पेज थोड़ा सा लोडिंग लेगा और एक नया पेज ओपन होगा। फिर गाइस एक नया पेज ओपन होगा जिसमें आपको अपना टोकन नंबर मिल जाएगा। तो इस टोकन नंबर को आप संभाल के रखेंगे क्योंकि एप्लीकेशन फिल करते समय अगर सर्वर की वजह से किसी भी जगह पर प्रॉब्लम हो तो आप दोबारा इस टोकन नंबर से लॉगिन कर सकते हैं। फिर आप continue with PAN application form पे क्लिक करेंगे। करते आपको online पैन एप्लीकेशन का फॉर्म ओपन होगा जिसमें आपको स्टेप बाय स्टेप सब कुछ फिल करना पड़ेगा। तो गाइस सबसे पहले आपको थ्री ऑप्शन मिलेगा जिसमें अगर आप पहला वाला ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे तो आपका आधार कार्ड का इमेज और signature कॉपी करके pan card पे आ जाएगा। और अगर आप दूसरे वाला ऑप्शन पे टिक करेंगे तो आपको अलग से इमेज और signature अपलोड करना पड़ेगा। और अगर आप तीसरे वाला ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे तो आपको फिजिकली डॉक्यूमेंट सबमिट करना होगा। तो मैं दूसरा वाला ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे तो आप लोग दूसरा वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना अगर आप अपने पसंद के हिसाब से कोई भी Photo या signature upload करना चाहते हैं तो। फिर आप नीचे आएंगे तो आपको फिजिकल pan card रिक्वायर्ड का ऑप्शन मिलेगा जिसमें आप येस टिक रहने देंगे। फिर आपको नीचे अपना आधार कार्ड का लास्ट फोर डिजिट डालना पड़ेगा। उसके बाद आप अपना आधार कार्ड के हिसाब से अपना नेम डालेंगे। फिर आपको नीचे फुल नेम ऑफ एप्लीकेंट में सब कुछ लिखा हुआ मिल जाएगा जिसमें आप जेंडर सिलेक्ट करेंगे। जेंडर सिलेक्ट करने के बाद आपको डिटेल्स ऑफ द पेरेंट्स का ऑप्शन मिलेगा जिसमें आप अपना फादर का सर नेम और फर्स्ट नेम डाल देंगे और अगर मिडिल नेम है तो मिडिल नेम डाल देंगे। फिर आपको मदर नेम डालने का ऑप्शन मिलेगा जो कि ऑप्शनल है, मतलब आप चाहे तो डाल भी सकते हैं और छोड़ भी सकते हैं। फिर आपको name of the print of PAN card का ऑप्शन मिलेगा जिसमें आप मतलब आप pan card में अपना फादर या मदर किसका नाम छपा हुआ चाहते हैं तो आप वो सिलेक्ट करेंगे और नीचे दिए हुए नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट करते ही आप दूसरे स्टेप पे आएंगे जिसमें आपको सोर्स ऑफ इनकम सिलेक्ट करना होगा, मतलब आपका इनकम सोर्स क्या है, सैलरी या बिजनेस या house property, income for other source या नो इनकम। तो अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप नो इनकम पे टिक करेंगे। फिर आपको एड्रेस ऑफ कम्युनिकेशन का ऑप्शन मिलेगा जिसमें आप रेसिडेंस सिलेक्ट करेंगे और नीचे रेसिडेंस एड्रेस मतलब आपका परमानेंट एड्रेस डालेंगे। एड्रेस में आप सबसे पहले लिस्ट से अपना कंट्री नेम सिलेक्ट करेंगे। फिर आपको अपना स्टेट सिलेक्ट करना होगा। फिर आप अपना पिन कोड डालेंगे और डिस्ट्रिक्ट, विलेज और पोस्ट ऑफिस डाल देंगे। एड्रेस में कोई भी मैंडेटरी चीज़ नहीं है, आप अपने हिसाब से सही से एड्रेस फिल करेंगे। फिर आपको ऑफिस एड्रेस मिलेगा, तो अगर आपका ऑफिस है तो आप अपना ऑफिस एड्रेस डाल देंगे। फिर नीचे आपको टेलीफोन नंबर और ईमेल आईडी का ऑप्शन मिलेगा जिसमें आप कंट्री कोड सेलेक्ट करेंगे इंडिया और आपको टेलीफोन नंबर और ईमेल आईडी लिखा हुआ मिलेगा पहले से ही। फिर आप नीचे दिए हुए नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने चौथा ऑप्शन खुल जाएगा जिसमें आप अपना area code, AO type, range code और एओ नंबर डालेंगे। तो गाइस ये सब फाइंड करने के लिए आप नीचे दिए हुए इंडियन सिटीजन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद अपना स्टेट और अपना जिला सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करते हैं आपके सामने Area code, AO type, range code और एओ नंबर लिखा हुआ आ जाएगा। फिर आप नीचे दिए हुए नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। तो गाइस एओ कोड डालने के बाद आप लास्ट स्टेप डॉक्यूमेंट्स डिटेल में आ जाएंगे, जिसमें आप proof of identity, proof of address and proof of date of birth में आधार कार्ड सिलेक्ट कर लेंगे। फिर आप डिक्लेरेशन पर हर सेल्फ और हिम सेल्फ पे क्लिक करेंगे। फिर आपको photo और signature upload करने का ऑप्शन मिलेगा। तो गाइस आपका पहले से ही रेडी किया हुआ photo और signature जैसे मैं अपलोड कर रहा हूँ ठीक वैसे ही अपलोड कर देंगे। उसके बाद अपलोड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स पे आप अपना आधार कार्ड अपलोड कर देंगे और नीचे दिए हुए सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे। सबमिट करते आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा, जिसमें आप अपना first eight digit Aadhaar card number लिख देंगे और अपना एप्लीकेशन को कम्प्लीटली चेक कर लेंगे सब कुछ सही है कि नहीं। तो अगर आपका कोई मिस्टेक हो गया है तो आप एडिट पे क्लिक करके इसे सही कर सकते हैं और अगर सब कुछ सही है तो आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। प्रोसीड पे क्लिक करते आपको पेमेंट करने का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आप ATM card, debit card और नेट बैंकिंग, यूपीआई किसी भी तरीके से पेमेंट कर सकते हैं। तो जिसमें आप ऑनलाइन पेमेंट थ्रू पेटीएम या online payment through bill desk, तो मैं ऑनलाइन पेमेंट थ्रू पेटीएम पे क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद आप नीचे टर्म्स एंड सर्विस पे एग्री करेंगे और प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करेंगे। फिर आपको कंफर्म पेमेंट का पेज मिलेगा, जिसमें आप पे कंफर्म पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते आपको पेमेंट पेज पे प्रोसीड कर दिया जाएगा, जिस पे आप क्यूआर कोड से स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं। नीचे ही आपको डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड का भी ऑप्शन मिलेगा और अपना यूपीआई आईडी देके पेमेंट करने का भी ऑप्शन मिलेगा। तो आप जैसे चाहिए पेमेंट कर सकते हैं। तो गाइस जैसे आपका सुविधा हो आप पेमेंट कर देंगे। तो गाइस जैसे कि देख सकते हैं पेमेंट करने के बाद मेरा पेज लॉग आउट हो गया है। तो मैं फिर से होम पेज पे जाके अपने टोकन नंबर देके फिर से लॉगिन करूंगा। तो अगर आपके साथ भी ऐसा हो तो आप घबराना मत, फिर से लॉगिन करना, आप नेक्स्ट पेज पे पहुंच जाएंगे। तो गाइस पेमेंट करते आपके सामने ऐसा पेज ओपन होगा, जिसमें आप क्लिक करेंगे और नीचे नीचे आपको दो ऑप्शन मिलेगा, कंटिन्यू और ऑथोरिफिकेशन। तो अगर आप फिजिकली डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना चाहते हैं तो आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। अगर आप ऑनलाइन पे ही सब कुछ वेरीफाई करना चाहते हैं तो आप ऑथोरिफिकेशन पर क्लिक करेंगे। ऑथोरिफिकेशन पर क्लिक करते आपके सामने एक नया पेज आप आएगा, जिसमें आप ओटीपी ऑथोरिफिकेशन पर क्लिक करेंगे। फिर आपके रजिस्टर किए हुए आधार नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, जो आप इस ओटीपी सेक्शन पर डालकर नीचे सबमिट पर क्लिक करेंगे। सबमिट करते आपके सामने N S D L E sign का पेज ओपन होगा, जिसमें आप अपना आधार नंबर डालेंगे और सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते फिर से आपके आधार नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। आप ओटीपी डालकर नीचे वेरीफाइड पर क्लिक करेंगे। तो गाइस ओटीपी वेरीफाइड करने के बाद ही आपका एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। एप्लीकेशन सबमिट होने के बाद आपके सामने ऐसा पेज आएगा, जिसमें आप डाउनलोड पीडीएफ पे क्लिक करके अपना फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं और सेव कर रख सकते हैं। तो आप फॉर्म को पीडीएफ को डाउनलोड करेंगे और अपना डेट ऑफ बर्थ देके पीडीएफ को ओपन करेंगे। पीडीएफ के अंदर आपको अपना फुल एप्लीकेशन मिलेगा। अब आपको कुछ नहीं करना है, बस वेट करेंगे। थ्री डेज के अंदर आपके ईमेल पर आपका Pan Card सेंड कर दिया जाएगा और सेवन से टेन डेज़ के अंदर आपको अपने घर पे बाई पोस्ट अपना फिजिकली Pan Card मिल जाएगा। तो गाइस जैसे कि आप लोगों ने देखा कैसे आसानी से घर बैठे ही खुद से आप अपना Pan Card बना सकते हैं। तो गाइस एप्लीकेशन फिल करते वक्त अगर किसी भी तरीके से आपका एप्लीकेशन कट जाए तो आप फिर से होम पेज पे आएंगे और रजिस्टर यूज़र पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको अपना टोकन नंबर डालना पड़ेगा। टोकन नंबर डाल के ईमेल आईडी डालेंगे और अपना डेट ऑफ बर्थ डाल के नीचे दिए हुए कैप्चा फिल करके सबमिट करेंगे तो आपका एप्लीकेशन दोबारा से ओपन हो जाएगा। तो गाइस कैसा लगा आज का ये video? अगर आपको video अच्छा लगा तो video को लाइक और channel को SUBSCRIBE जरूर करना। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है Pan Card related तो आप मुझे COMMENT पे पूछ सकते हैं।